Hello friends, welcome back to my channel. स्वागत है आप सभी का मेरे सुपर लोकगीत चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं आपको गर्भ में लड़का होने के दो लक्षणों के बारे में। अगर आपको ये लक्षण अपनी प्रेगनेंसी के टाइम दिखाई देते हैं तो आप समझ सकते हैं कि आपकी जो आने वाली संतान है वो एक बेटा ही होगा। दोस्तों, ये लक्षण लड़की होने के टाइम पर बिल्कुल भी दिखाई नहीं देते हैं और सिर्फ लड़का होने के टाइम पर ही दिखाई देते हैं और ये लक्षण सबसे ज़्यादा महिलाओं में देखे जाते हैं। चैनल पर पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साइड में ऑल को प्रेस करें हमारी आने वाली अगली वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए। आइए दोस्तों, जान लेते हैं इन दो लक्षणों के बारे में। सबसे पहले लक्षण की हम बात करते हैं दोस्तों, लेकिन उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि आप हमारी वीडियो को सिर्फ और सिर्फ जिज्ञासा और उत्सुकता के तौर पर ही देखा करें, बाकी हंड्रेड परसेंट श्योर बिल्कुल भी ना हो। तो आइए दोस्तों, जान लेते हैं पहले लक्षण के बारे में। अगर आपको पहले मिर्ची खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं था, आपको मिर्च अच्छी नहीं लगती थी, कई महिलाओं को मिर्ची अच्छी नहीं लगती है, उनको तीखा अच्छा नहीं लगता है, लेकिन प्रेगनेंसी के टाइम देखा गया है कि उनको हरी मिर्च खाने की बहुत ज़्यादा इच्छा होती है, तीव्र इच्छा होती है। उनको लगता है कि अभी इसी टाइम हरी मिर्च हो और वो खाने मतलब खाना खाने के साथ या फिर चावल खाती हैं या कुछ भी खाती हैं, उनको हरी मिर्च की चटनी बहुत ज़्यादा पसंद आती है, या छुकैमा भरेमा जो भी है हरी मिर्च खाना पसंद करती हैं। हरी मिर्च से उनको बहुत ज़्यादा लगाव हो गया है, बहुत ज़्यादा क्रेविंग हो गई है। तो दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि लड़का होने के टाइम पर हरी मिर्च खाना एक बेबी boy होने की निशानी मानी जाती है। गर्भ में एक बेटा ही होता है अगर हरी मिर्च खाने की बहुत ज़्यादा तीव्र इच्छा होती है तो। दूसरा जो लक्षण है दोस्तों हमारा, वो भी बहुत सटीक लक्षण है। अगर आपको अपनी प्रेगनेंसी के टाइम नींबू खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, नींबू मतलब नींबू का जो कोई भी चीज़, नींबू की रेसिपी आपको दिखती है या फिर खट्टी चीज़ कोई भी आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं आती है, टिक्की हो गई, आम का अचार हो गया, नींबू का अचार हो गया या मसाला हो गया कोई खट्टा अमचूर वगैरह या कमरा, कुछ भी आपको खट्टापन अच्छा नहीं लग रहा है, किसी भी चीज़ में रुचि नहीं है आपको, तो ऐसा माना जाता है कि लड़का होने के टाइम पर खट्टेपन से नफरत हो जाती है, खट्टा अच्छा नहीं लगता। हाँ, ये ज़रूर है कि अगर जैसे नमकीन आप खा रहे हैं उसमें थोड़ा बहुत आ रहा है वो चेक चल जाता है, लेकिन बिल्कुल जो खट्टा खाते हैं, इमली खाते हैं, अमचूर खाते हैं, इस तरह की चीज़ें खाते हैं, या फिर चावलों में नींबू डालकर खाते हैं, रस सब्जियों में खाती हैं कई महिलाएं कि सब्जियों में रस डाल लेते हैं। तो दोस्तों इस तरह की अगर आपको कोई भी क्रेविंग नहीं हो रही है, आपको खट्टा पूरी प्रेगनेंसी आपने नहीं छुआ है, तो ये लड़का होने का ही लक्षण माना जाता है। ऐसी स्थिति में आपने एक बेटे को ही कंसीव किया हुआ है। दोस्तों ये जो दो हमने लक्षण बताए हैं आपको, ये काफ़ी garbhavati महिलाओं में देखे जा चुके हैं और जिनमें देखे जा चुके हैं उनका कहना है कि एक सौ एक परसेंट लड़का ही होता है अगर ये लक्षण देखे जाते हैं। और ये पुराने ज़माने से बूढ़ी बुजुर्ग महिलाएं इन लक्षणों के बारे में बताती हैं। या दोस्तों मैं अपनी बात करूँ तो मुझे मेरी प्रेगनेंसी के टाइम मिर्ची खाना बहुत ज़्यादा पसंद आया था। ये लक्षण मेरे ऊपर बिल्कुल सही साबित हुआ, जबकि नॉर्मल अब मिर्ची मैं नहीं खाती हूँ और प्रेगनेंसी के टाइम मुझे इतनी अच्छी लगती थी कि बहुत बहुत सारी मिर्ची छुकी हुई मैं खा जाती थी। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।